नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं spn9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी से। कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी इस वक्त ममता बनर्जी से नाराज दिख रही हैं। दरअसल नाराजगी की वजह यह है कि ममता बनर्जी अब खुलकर सोनिया गांधी के खिलाफ आकर खड़ी हो गई है। साल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले एक और जहां विपक्षी पार्टियां चुनाव जीतने की कोशिश कर रही है, तो वहीं ममता बनर्जी कांग्रेस के लिए मुश्किलें बढ़ा रही हैं। ममता बनर्जी ने साफ तौर पर कहा कि अब तो यूपीए का कोई अस्तित्व ही नहीं रह गया है, आज कोई यूपीए है नहीं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस पार्टी के कई नेताओं ने ममता बनर्जी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए और ममता बनर्जी को यह कोशिश करनी चाहिए कि मौजूदा समय में सभी विपक्षी पार्टियों के साथ मिलकर काम किया जाए। यानी कि ममता बनर्जी जो सोच रही हैं कि वो 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के साथ मिलकर चुनावी रणनीतियां बनाती नजर आएंगी, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि जनता जहां ये देखेगी कि ममता बनर्जी अब बीजेपी के साथ जुड़ चुकी हैं तो जनता ममता बनर्जी का साथ भी छोड़ देंगी। हालांकि इस बीच देश की जनता कांग्रेस पार्टी के साथ दिखती नजर आ रही है, क्योंकि पूरे विपक्ष में एक कांग्रेस पार्टी है जो जनता के जमीनी स्तर के मुद्दों को उठा रही है। पूरे विपक्ष में एक कांग्रेस पार्टी ऐसी है जिसने अभी तक युवाओं को लेकर बात की है, किसानों को लेकर बात की है, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर बात की है, देश में लगातार बढ़ती बेरोजगारी पर बात की है। और यही वजह है कि आज देश की जनता कांग्रेस के साथ जुड़कर यह बताना चाहती है कि जिस तरह कांग्रेस हमारे मुद्दों को उठा रही है और ऐसे में हम भी कांग्रेस के साथ जुड़ेंगे। तो अगर उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में बहुत बड़े हद तक तस्वीर बदलती है तो सीधे तौर पर लोकसभा चुनाव में भी तस्वीर बदलती नजर आएगी। अब देखना यह होगा कि क्या वाकई उत्तर प्रदेश में तस्वीर बदलना तय है और अगर उत्तर प्रदेश में तस्वीर बदलती है तो कितना बड़ा फायदा कांग्रेस को मिलता नजर आएगा। यहां पर priyanka gandhi की साख जो है वो भी दांव पर लगी है, उनकी लोकप्रियता दांव पर लगी है और ऐसे में जनता ये पूरी कोशिश कर रही है कि priyanka gandhi की मेहनत को सफल बनाया जाए और उन्हें बहुत बड़े हद तक चुनाव जितवाया जाए। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।